इस वक्त की सबसे बड़ी खबर पिनस अदा रही है इस तयारी का एक वीडियो सबसे पहले इसराइल पहुचा है और जब से इसराइल पहुचा है तब से नेतन याहू के सभी कमांडर बाकफुट पर नज़रा रहें इरान ने वैसला कर दिया है इरान ने ताकत की नुमाई शुरू कर दी है इरान ने ऐसी फायर पावर दिखानी शुरू कर दी है जिसकी ज़त में जो आएगा वो मिटा दिया जाएगा इरान बताना चाहता है कि इसरेल से वो तक कर लेने के लिए तयार है लेकिन क्या वाकई ऐसा है कि इरान अब इसरेल से युद्ध करना जाता है क्योंकि घाजा से युद्ध निकल कर बाहर फैला तो खत्रा तीसरे विश्व युद्ध का जताया जा रहा है जिसकी आग में पूरी दुनिया जलेगी इरान पर इस स्वक्त पूरी दुनिया की नजर है इसरैल से लेकर ब्रिटन और रूस से लेकर अमेरिका तक सब इरान के इस फायर पावर पर नजर गड़ाए बैठे हैं क्योंकि इन धमाकों, इन रॉकेट्स और इन टैंकों के टार्केट पर इस स्वक्त दो देश ने हैं पहला है इसरैल और दूसरा है उसकी मदद करने वाला अमेरिका इन दोनों देशों से दुश्मनी की सबसे नई वज़ा इस स्वक्त गाजा है और वहां हो रही बंबारि गाजा में इसरैल की बंबारी की वज़जह से 8000 से ज़ादा लोग मारे जा चुके हैं कबरिस्तान नहीं बचे हैं, लोगों को एक साथ दफनाया जा रहा है गाजा की हजारों इमारतें इसरैल के बंब से दबाह हो चुकी हैं गाजा में 21,000 से जादा लोग कायल हैं और गाजा का हर अस्पताल इस स्वक्त बुरी तरह जख्मी लोगों के इलाज में जुटा हुआ है इनी तस्वीरों की वज़ा से इस स्वक्त पूरे पश्चिमेशिया में गुस्सा है और इस्रेयल को बहुत बड़ी वानिंग भी दे दी गई है इरान, तुर्की और सौधी अरब इन दिनों इस्रेयल पर आग बबूला है तुर्की ने कहा कि इस्रेयल गाजा पर बंबारी वाला पागलपन बंद करे तो सौधी अरब ने भी ये कह दिया कि इस्रेल गाजा में घुसने की कोशिश ना करे इसका अंजाम बहुत बुरा होगा इरान की तरफ से सबसे सक्ट बात कही गई है राश्योपती रईसी ने एलान कर दिया है कि इस्रेल की हुकोमत गिरने वाली है कुल मिलाकर एक बात साफ है कि इस्रेल गाजा पर नौन स्टॉप बंबारी की वज़े से पूरे पश्यमेशिया में घिर चुका है इरान और सौधी अरब की तरफ से तल्ख बातों के बाद अब तुर्की भी इस्रेल के खिलाफ उतर चुका है सवाल है कि क्या ये तीनों देश इस्रेल के खिलाफ एक्शन को लेकर वाकई गंबीर है या फिर ये सिर्फ एक गीदर भब की है इरान ने इस्रेल और अमेरिका दोनों को डराने के लिए बहुत बड़ा युद्ध भ्यास किया है इस युद्ध भ्यास में इरान की सेना ने 200 हेलिकॉप्टर का इस्तिमाल किया है इरान की IRGC यानि Islamic Revolutionary Guards Corps के कमांडों ने इस फाहान के पास अपनी पूरी ताकत दिखाई है इतने हेलिकॉप्टर एक साथ लॉंच करने का मतलब युद्ध ही होता है इसमें इरान के कोब्रा हेलिकॉप्टर भी शामिल हुए यानि मैसेज साफ है इरान बताना चाहता है कि अपनी तरफ बढ़ती सेनाओं के खिलाफ कमांडों आउपरेशन शुरू करेगा दो सो हेलिकॉप्टर के साथ एरान अपनी क्विप रियाक्शन पोर्स का प्रदर्शन कर रहा है क्योंकि अब नए जमाने की युद में तेजी से होई कार्यवाई ही निरणायक साबित होती है एक बड़ी कमांडों टीम को कैसे दुश्मन के इलाके में उतारना है ये भी दिखाया गया अमेरिका में बने C-130 हर्कुलिस विमान के जरिये कमांडों को कैसे दुश्मन के इलाके में भीजना है इसकी भी तैयारी दिखाई गई लेकिन सबसे खतरनाक मैसेच इरान की ड्रोन पावर है योक्रेन में शाहिद ड्रोन की कयामत वाली कारवाई के बाद अब इरान कॉमबेट ड्रोन में सुपर पावर बन चुका है ड्रोन से मिसाइल कैसे फायर करनी है दुश्मन पर कैसे पिन पॉइंट अटेक करना है ये भी इरान केस युद्धा भ्यास में दिखाया गया इसके बाद बारी आई है टेक्टिकल मिसाइल यानि छोटी दूरी पर दुश्मन की टुकड़े पर कैसे सथी खमला करके हाहाकार मचाना है इरान इसका भी एक्सपर्ट बन चुका है ये सब भथियारों को इसरैल के बॉर्डर तक ले जाना इरान के लिए आसान नहीं लेकिन एक तरह से ये युद्धा भ्यास करके इरान अपने दुश्मनों को बता रहा है कि अगर उसे अपनी जमीन पर युद्ध लड़ना पड़ा तो मूतोर जबाब मिलेगा इरान, तुर्की, साउदी, अरब, इन दिनों सब इसरैल पर आग बबूला है तो इस बीच हम आपको ये भी बताएंगे कि युद्ध की स्थिती क्या है जस तरह से घाजा में इसरैल का उप्रिशन चलता है उसकी वज़ा से कई देश उसके दुश्मन बन चुके है और इसी वज़ा से आपको बताते हैं इस वक्त इसरैल पर सबसे बड़ा जो दुश्मन नजर आ रहा है वो इरान है वो बार-बार इसरैल को चेताओं नहीं दे रहा है तो फिलस्तीन भी खामोश बैठने की मूल में बिलकुल वैसे इरान बार-बार कह चुका है कि घासा में इसरैल का ग्राउंड आपरेशन हुआ तो इसका मतलब युद्ध होगा और तब उसे रोकने वाली कोई ताकत नहीं बचेगी इरान के तेवर देखकर नेतन्याहू की तरब से एक ऐसा बयान आया है जिसकी पूरी दुनिया में चर्चा हो रही है नेतन्याहू ने कहा है कि 7 अक्टूबर को हुए हमास के हमले के बीचे इरान है इस बारे में वो पुखता तोर पर नहीं कह सकते एक जा तो है तरब से नेतन्याहूने एरान को क्लीन चिट बेदिये सवाल ये भी हुटता है कि एरान से युद को लेकर क्या इसराइल बैक फुट पराच हुगा है और वो एरान से ये भी कहना चाहता है कि वो भी घासा से दूर रहे और अब एरान भी अपनी जनता को खुश्ट करने के लिए इसराइल के खिलाब सिर्प बयान बाजी पर फोकस कर रहा है साथ में वो युद्ध अभ्यास के वीडियो भी जारी करके बताना चाहता है कि all is well ऐसे में सवाल है कि जब एरान के लिए ये हत्यार इसराइल की बॉर्डर तक पहुँचाना आसान नहीं तो फिर गाजा को कौन बचाएगा क्या घाजा को खुद को बचाना होगा? क्या घाजा के लिए युद्ध की धमकी वाले बयान सिर्फ और सिर्फ दिखावा है? ये सवाल इसलिए क्योंकि इसराइल की सेना ने राद के दौरान चलाय गया ऑपरेशन के दौरान घाजा में कारिवाई की है अलाकि उससे शुरुआती छट्फों के बाद समझ में आ गया कि घाजा में टिप कर ऑपरेशन करना उसके लिया असान नहीं होगा ये घासा की तरफ बढ़ती इसरेयल के सैन ये काफिले का वीडियो है जो 7 अक्टूबर का बताया जा रहा है तब हमास की एक एंटी टैंक मिसाइल ने इसरेयल की पैंथर बखतर बंद गाड़ी को टार्गेट किया था इस धमाकी का क्या असर हुआ इसकी रिपोर्ट नहीं मिली लेकिन पैंथर बखतर बंद गाड़ी में 12 से 14 सैनिक सबार किये जाते है खाजा में बंबारी के बीच ए बड़ा होट स्पॉर्ट इसरेयल और लेबनन का बॉर्डर बनता हुआ नजरा है लेकिन अब उत्तरी इसरेयल की तरफ लेबनन बॉर्डर पर हिजबुल्ला के हमलों में भी नई धार देखने को मिल रही है अपने 40 से ज़्यादा लड़ापों को गोने के बाद हिजबुल्ला ने इसरेयल की पूस्ट पर एंटी टैंक मिसाइल से हमला तो किया लेकिन अब तक वो इसरेयली फोज का कुछ खास नहीं बिगाड़ पाया है